कभी हमें पहनने के लिए आज़ादी नहीं दी गई, कभी बोलने के लिए आज़ादी नहीं, नहीं दी गई, कभी पढ़ने के लिए आज़ादी नहीं दी गई, कभी हमारे लिपस्टिक के रंग से हमारे कैरेक्टर का सर्टिफिकेट दिया गया, कभी हमारे कपड़ों से हमारे हमारे कैरेक्टर को एसेसिनेट किया गया और कभी हमारी ज़ात को हमारे शिक्षा और डिग्री से भी हमारे चरित्र को उछाला गया। मैं लिपस्टिक पोंछ देती हूँ, काजल नहीं लगाती हूँ और एक बहुत भरपूर कपड़ा पहनती हूँ। क्या इस देश के मर्द एक पेपर पर साइन करके देने को तैयार हैं कि वो हमारा बलात्कार नहीं करेंगे? तीन महीने की छोटी बच्ची का जब बलात्कार होता है तो कौन सी लिपस्टिक आकर्षित करती है मर्दों को? कौन सा काजल आकर्षित करता है मर्दों को? कौन से खुले जुल्फ आकर्षित करते हैं मर्दों को? और कौन से छोटे कपड़े के के खुले पैर उनको आकर्षित कर देते हैं? क्या ये सिर्फ़ कहा, कहावत वाली बातें हैं?
मुझे लगता है वो मर्द नहीं होते होंगे।
मैं ऐसे मर्दों को नामर्द ही मानती हूँ, लेकिन नामर्द करने की सजा भी तो मिले। उनको अगर कोई ऐसा कर रहा है तो क्यों देश का कानून इतना कठोर नहीं हो जाता कि उनको नामर्द करके छोड़ दो? भले ही जेल में भेज करके उसको घर जमाई मत बनाओ और जेल के अंदर टीवी, कैरम बोर्ड और अच्छे अच्छे खाने मत दो, सिर्फ़ उसको नामर्द करके छोड़ दो। क्या वक्त नहीं आया है? क्या बलात्कार की सजा सिर्फ़ फांसी होनी चाहिए? क्या वक्त नहीं आया है कि आठ आठ साल इंतज़ार और अपेक्षाएँ जो आँखें पथरा पथरा करके हम करते हैं कि अब मिलेगी सजा, अब मिलेगी सजा, और वकीलों का काफिला जाता है बलात्कारियों को बचाने के लिए, शर्म से नज़र झुकती है कि ये कौन से वकील हैं जो बलात्कारियों को बचाने के लिए अपनी दलीलें रखते हैं। कौन से वकील हैं ये? शर्म से नज़र झुकती है कि सरकार अब भी नहीं सोच रही है कि बलात्कार की सजा सिर्फ़ फांसी होनी चाहिए।
क्या वक्त आ गया है कि बदलाव होना चाहिए
वक्त तो रोहित जी बहुत पहले आ गया था, बहुत पहले आ गया था।
कानूनों में भी?
इस देश की निर्भया ने झिंझोड़ दिया था पूरे देश और दुनिया को, और तभी बहुत आवाज़ें उठी थी और बहुत सारे कानून बने थे, पर तब भी मैंने कहा था कि बलात्कारी मानसिकता के मर्दों के लिए यह कानून भी हल्का है। जब तक जब तक सर्वोच्च न्यायपालिका और सेंट्रल गवर्नमेंट इस पेपर पर सिग्नेचर नहीं करते हैं कि जो कोई भी बलात्कार करेगा, मेडिकल रिपोर्ट में साबित होने के बाद उनको तीन महीने के अंदर फास्ट ट्रैक कोर्ट के तहत फांसी <coughs> की सजा दी जाएगी, तब तक डरेंगे नहीं। आज आप सिर्फ़ पाँच बलात्कारियों को फांसी दे दीजिए, देखिए उसके बाद कि ये बलात्कार का जो चरित्र है बलात्कारियों का वो कम होता है कि नहीं होता है।
फांसी दे दीजिए, ये बात तो जायज़ है, लेकिन जब सबूत ही नहीं मिलेंगे जो बंगाल में हुआ, विभत्स सा वो, ऐसे में कैसे संभव हो पाएगा?
देखिए, बंगाल में सबूत टेम्पर नहीं किया गया था, बंगाल में सबूत वैनिश किया गया था।
हम्म।
बंगाल में सबूत के साथ छेड़छाड़ नहीं की गई थी, बंगाल में सबूत को इरेज कर दिया गया था। लेकिन क्या ममता बनर्जी साहिबा, उनके पुलिस और उनके डॉक्टर्स क्या उस बॉडी के अंदर से 150 मिलीग्राम सीमेंट को भी वैनिश कर पाए? क्या जो आरोपी अभी सीबीआई की हिरासत में है, क्या उसका सीमेंट अब निकाल करके आर्टिकल मैच नहीं किया जा सकता है? किया जा सकता है।
बिल्कुल।
आप सबूतों को बारीकी से आप वैनिश तो कर दी दीदी, आपने छेड़छाड़ तो बॉडी से भी करवा दिया, आपने तो अतड़ी और गुर्दे को भी चेंज करवाने की कोशिश करवा डाली, लेकिन आर्टिकल तो मिल गया, सीमेंट तो मिल गया।
हम्म। हम्म।
मुझे लगता है कि ये सीमेंट और आर्टिकल मैच करना ही महत्वपूर्ण और सबसे इंपॉर्टेंट जो एविडेंस होता है, और उसके बाद फांसी की सजा इमीडिएट सुना देनी चाहिए। और अभी जो प्रोटेस्ट में एक नारा लगा है कि या तो हैंग करो या हैंड ओवर करो, मैं भी यही कहती हूं कि या तो हैंग करो और या तो फिर देश की बेटियों के हवाले कर दो।
हम्म।
हम बता देंगे सरकार को भी और न्यायपालिका को भी कि बलात्कारियों की सजा क्या होनी चाहिए।
बिल्कुल, वक्त जिस तरीके से आ गया है, हैंग या हैंड ओवर पर बातें पहुंच रही हैं नाजिया जी, लेकिन सरकार का जो रवैया है, मैंने कई लोगों से बात की, बंगाल पर लगातार डिबेट भी हुई और जिन हिस्सों में देश के अलग अलग हिस्सों में ऐसे केसेस आए वहाँ पर भी बात हुई। तानाशाही कहा जा रहा है कि बंगाल में तो तानाशाही है, ये पहली बार है जब ममता डरी हुई हैं।
बहुत डरी हुई है ममता बनर्जी साहिबा ने तो ममता बनर्जी साहिबा के खिलाफ मिचल निकाल दिया, रैली निकाल दिया।
हम्म।
ममता बनर्जी साहिबा ने ममता बनर्जी साहिबा से पूछ लिया कि तुम मुख्यमंत्री भी अच्छी नहीं हो और तुम पुलिस मंत्री भी अच्छी नहीं हो और स्वास्थ्य मंत्री भी अच्छी नहीं हो।
स्वास्थ्य मंत्री
ममता बनर्जी ने ममता बनर्जी साहिबा से पूछ लिया कि आखिर तुम्हारे राज में बेटियां सुरक्षित क्यों नहीं है। ममता बनर्जी ने ममता बनर्जी साहिबा से पूछ लिया खड़ा करके कि आखिर तुम महिला हो, महिलाओं के लिए तुम्हारी ममता कहाँ खत्म हो चुकी है।
हम्म।
बहुत बौखलाई हुई हैं, बहुत परेशान हैं। एक शब्दावली का उन्होंने इस्तेमाल किया था जो काफी लोगों ने नोटिस नहीं किया। उन्होंने मिचल के बाद एक शब्दावली कही कि देखिए इसको कॉम्युनल मत कीजिएगा।
हम्म।
क्या मतलब था इसका? क्या कोई मुसलमान नेता का कोई भांजा या भतीजा भी था क्या इस रेप में?
कम्युनल नहीं कीजिएगा। ये शब्द आया कहाँ से?
हम्म।
जो आरोपी हिरासत में है वो धर्म से हिंदू है और जिसका रेप हुआ, जो डिजीज्ड है, वो भी धर्म से हिंदू है। तो ममता बनर्जी ने की जबान कम्युनल में क्यों लड़खड़ाई है? क्या सीबीआई को इस बात पर ममता बनर्जी साहिबा का पॉलीग्राफी टेस्ट नहीं करना चाहिए? क्या सीबीआई को टीएमसी से रिलेटेड किस किस नेता मंत्रियों के भांजे, भतीजे, बेटा देश से बाहर पिछले पंद्रह दिन में चला गया है, विदेश भाग चुका है, क्या उसको एक्स्ट्राडिट करके ला करके उसके सिमन का टेस्ट नहीं करना चाहिए? आखिर ऐसी क्या बात थी जो कम्युनल शब्द उन्होंने इस्तेमाल किया है?
ऐसे में एक सवाल उभरता है कि ये सिर्फ और सिर्फ केवल एक घटना थी या फिर इसके पीछे बहुत बड़ी कोई साजिश है?
देखिए रोहित, ये साधारण कोई बलात्कार की घटना नहीं थी और साधारण हत्या की घटना नहीं थी, बिल्कुल नहीं थी। आरजीकर में जिस हिसाब से वेस्ट स्कैम चल रहा था, ऑर्गन ट्रैफिकिंग का स्कैम चल रहा था, डेड बॉडी को बेचने का स्कैम चल रहा था, जिस हिसाब से 2021 से 2024 के आंकड़े अगर निकालिएगा तो सबसे ज्यादा बच्चा डिलीवरी होने के बाद मृत्यु आरजीकर में हुई है, सबसे ज्यादा मृत्यु हुई है।
हम्म।
उसके बाद आप देखिएगा कि 2001 से 2024 का आंकड़ा निकालिए, पूरा होमवर्क कीजिए, कई नर्स और कई वहां के एम्प्लॉय ने सुसाइड किया है। क्या वो सुसाइड था? क्योंकि जो डिजीज है हमारी डॉक्टर बिटिया, जिनके साथ इतनी इतना बड़ा घटना हुआ है, उसको भी संदीप घोष ने क्या बोला था?
हम्म।
सुसाइड है।
हम्म।
तो क्या वो पिछले जो मृत्यु हुए थे, क्या वो भी मर्डर था?
हम्म।
ये भी बहुत बड़ा सवाल अभी पैदा हो रहा है।
बिल्कुल।
तो मुझे ऐसा लगता है कि सीबीआई के लिए भी बहुत चैलेंजिंग केस है ये। जिस हिसाब से सुशांत राजपूत का, सुशांत सिंह राजपूत का जहां पर डेड बॉडी पाया गया था, उस रूम को व्हाइट वॉश करा दिया गया था और उद्धव ठाकरे की पुलिस ने अपनी पूरी परिश्रम कर डाली थी, अपना पूरा एफर्ट दे डाला था कि सबूतों को मिटा देना है, और सीबीआई आज भी उस केस को लेकर के झूल रही है और जूझ भी रही है और लोगों के टिप, अभद्र टिप्पणियां भी सुन रही हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
इस केस में सीबीआई को बहुत ज्यादा बारीक चीजों को देखना पड़ेगा और अपने हाथ को लंबा कर करके बहुत दूर की सोच करके उस बच्ची को न्याय दिलाना पड़ेगा।
बिल्कुल, न्याय की बात चल रही है तो सुप्रीम कोर्ट ने भी संज्ञान लिया है। सुप्रीम कोर्ट ने तमाम सवाल किए ममता बनर्जी सरकार से कि सात घंटे में बॉडी क्यों दी गई, सात हज़ार लोग कैसे पहुंच गए। तीस साल में मैं खुद पहली बार ऐसा वाकया देख रहा हूं जहां पर इतनी लापरवाही बरती गई। ममता बनर्जी तो पहली बार लापरवाही नहीं बरत रही ना, इससे पहले भी शेख शाहजहां मामले में देख लीजिए।
नहीं, बड़ी लंबी चौड़ी लिस्ट है।
हम्म।
मैं आपको उन आ, सिर्फ़ उन इंसिडेंट्स के बारे में लिस्ट में बता दे रही हूँ जो देश दुनिया की खबर बनी थी।
हम्म।
पाँच फरवरी 2012 नासिर खान खादिर खान। सूजर जॉर्डन रेप आप अगर आप डालिएगा तुरंत आ जाएगा। और पूरे देश दुनिया को पता था कि दो मुसलमान भाई ने मिलकर के एक क्रिश्चियन लड़की का के साथ रेप किया है। ममता बनर्जी की तब भी स्टेटमेंट को पढ़िए, उन्होंने साफ़ लफ्जों में कहा था, ना ना, आमी मानबो ना, सजीवी घटना है।
हम्म।
काकुली दस्तर, दस्तीदर तो और भी नीचे गिर गई थी।
हम्म।
उन्होंने तो सीधा कह दिया था, वो क्रिश्चियन लड़की थी ना, पैसा मांग रही होगी, बेचारा मुसलमान लड़का को फंसा रही है एफआईआर करके। उसके बाद आ जाइए कामदुनी गैंग रेप।
हम्म
क्यों? तीन बार रेप हुआ था उसका। वो जब जाती थी पुलिस स्टेशन में एफआईआर करवाने के लिए, तब उसका रेप होता था। और उसकी बॉडी जला दी गई रातों रात।
हम्म।
उसके पिता रो रहे हैं, उसके घर वाले रो रहे हैं, उसके घर वाले कह रहे हैं हमको बॉडी जलवाना नहीं है। और उसकी बॉडी रातों रात पुलिस के, पुलिस को घेर करके बीच में बॉडी जल रही है और चारों तरफ़ पुलिस की सिक्योरिटी दी गई है बॉडी जलवाने के लिए आनन फानन। तब भी स्वास्थ्य मंत्री, मंत्रालय ममता दीदी के पास था।
उस वक्त तो जो आज के पुलिस ऑफ़ कमिश्नर हैं विनीत कुमार गोयल सीआईडी महानिरीक्षक हुआ करते थे उन्हीं पर सवाल उठे थे उस वक्त तो।
कैलकाटा कैलकाटा हाई कोर्ट के महामान्य महामान्य अदालत में एक बहुत ही रिनाउंड कैलकाटा के वकील हैं, उन्होंने कह दिया कि भैया ये सीआईडी ऑफिसर था और इसने कामदुनी केस को फिर से रीओपन कीजिए, इसने क्या क्या एविडेंसेस को टेम्पर किया है और वैनिश किया है, वो दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। और आप सोचिए कि पाँच मुसलमान एक्यूटल पा गया। नासिर खान की शादी में जो बलात्कारी है उसकी शादी में मुसलमान अपनी जवान बेटियों को लेकर गया सजा धजा करके बलात्कारी का बिरयानी खिलाने के लिए। उसके बाद आ जाइए मध्यम ग्राम रेप केस 2013 क्या इंसाफ मिला?
हम्म।
उसके बाद आ जाइए जादवपुर यूनिवर्सिटी रेप केस 2014 उसके बाद फिर आ जाइए Gagnapur rape rape and murder case 2015 उसके बाद आ जाइए बामन घाटा रेप केस 2017 संदेश खाली का तो मांस बलात्कार हुआ था 2020 हांस खाली, उसके बाद फिर हांस खाली, उसमें तो ममता बनर्जी साहिबा ने कहा था अपने स्टेट गवर्नमेंट के मंच से, लड़की का लव अफेयर था, प्रेग्नेंट थी। हम लोग पूरा चिट चैट पढ़े हैं व्हाट्सएप का।
हम्म।
उसके बाद वो पुलिस को एड्रेस भी की है, पीछे पुलिस बैठी हुई थी, उन्होंने पुलिस को एड्रेस भी किया है कि हम लोग पढ़े हैं ना, वही बोल रहा हाँ।
हम्म।
अब आप सोचिए कि लड़कियों के जो बच्चियाँ मर जाती हैं, रेप की जाती हैं, गैंग रेप होता है, और उसके बाद फिर हमारी महिला मुख्यमंत्री ये कहती हैं कि लड़की का चरित्र खराब था। हमारे जब 2011 में ममता बनर्जी जी की सरकार आई थी, तब माँ माटी मानुष का एक स्लोगन लगा था।
हम्म।
माओ का क्या हाल हो रहा है वो दिख रहा है। नदिया में पंचायत इलेक्शन के वक्त में 68 ईयर की एक सीनियर सिटीजन का बलात्कार होता है क्योंकि वो भाजपा की समर्थक थी और उसके पोते को चेयर पे बिठा करके रस्सी से बांध करके उसका रेप होता है। 2015 में चर्च के अंदर इन करके पांच बांग्लादेशी मुसलमान एक बहत्तर साल की नन का रेप करता है। कोई कोई मतलब ही नहीं है ममता बनर्जी साहिबा को। उनका बस एक ही टारगेट रहता है कि औरतों को कैसे उसका कैरेक्टर एसेसिनेशन करना है। पश्चिम बंगाल में वही महिलाएं सुरक्षित हैं जो टीएमसी की मेंबर है या टीएमसी के आगे पीछे घूमती हैं।